इस काहाणी की शुरुआत में हमें दो कलाऊन फिश, मरलीन और कॉरल को दिखाया जाता है, मरलीन अपनी पतनी कॉरल के सาथ ग्रेड़ बेरियर इसमें एनिमोर में रहता है, और वहां उनके 400 से ज़्यादा बच्चे होते हैं लेकिन और सभी अंडे में ही होते हैं मरलीन उनका नाम मास्टर मरलीन और मास्टर कोरव रखता है लेकिन कोरल को वो नाम पसंद नहीं आता इसलिए उनका नाम नीमो रखती है मरलीन और कोरल इस बास से खुश होते हैं क्यों कुछ दिनों में मॉम डेट बन जाएंगे और वो दोनों अपनी पहली मुलाकात को याद करते हुए मस्ति करते हैं तब ही वहां एक बारकुटा मचली हमला कर देती है और उससे लड़ते समय कोरल मर जाती है वहीं उसके अंडे भी बारकुटा खा जाती है लेकिन जब मरलीन क होश आता है तो देखता है कि कोरल मर चुकी है और उसके सारे अंडों में से एक अंडा वहां बच जाता है और मरलीन उस अंडे को जिसका नाम नीमो होता है उससे वाधा करता है क्यों से कभी कुछ नहीं होने देखा कानी में हमें कुछ साल बात का समय दिखाया चाहता है कि नीमो अब बड़ा हो चुका है और उसका इस्कुल का पहला दिन होता है नीमो अपने पिता को इसकुल जाने के लिए उठाता है तब Rum एक पोदे में फस जाता है तब उसके पिता मरलीन उसे बहार निकाल कर पूँचते हैं क्यों से चोड़ तो नहीं आई नीमो अपने डेट को बताता है क्यों बिल्कुल ठीक है लेकिन मरलीन बारकोटा फिश के अमले के बाद नीमो के लिए काफी चिंतित रहते हैं साथ नीमो का एक पंग भी छोटा होता है इसलिए मरलीन उसे इसकुल नहीं बेजना चाहते है लेकिन नीमो जित करता है औरो इसकुल जाने के लिए काफी उससाइद दिखाए देता है मरलीन नीमो को सुरक्षा के लिए गर से बहार निकालने का तरीका बताते हैं ताकि नीमो किसी फिश का शिकार ना हो फिरो इसकुल के लिए निकल जाते हैं जहां नीमो अपने डेड़ मरलीन से रास्ते में डेड़ सारे सवाल पूंचता है फिरो इसकुल पहुंच जाते हैं मरलीन इसकुल के टीचर से बात करते हैं तो उनसे एक मशली जो की सकुल का टी लेकिन मरलीन जोग भूल जाता है तबी कुछ मचलिया नीमो के पास आती है और नीमों से बाचित करता है वहां मिश्टर रे बिया जाते हैं जो कि स्पूल के एक टीचर होते हैं और उस सभी बच्चों को समुन्द दिखाने ले जाते हैं मिश्टर रे नीमों से एक सवाल पूसते हैं कि ओ किस तरह के घर में रहता है मगर नीमों उसका जड़ाब नहीं दे पाता मरलीन मिश्टर रे के पास जाते हैं ओर ने बताते हैं कि नीमों का एक पंग चोटा है इसे लिए उस से कुछ देर आराम करने दिया जाये तो मिश्टर रे मर्लीन से गेते हैं कि आप चिंता ना करें सभी बच्चे साथ रहेंगे ये केकर रे चले जाते हैं फिरा में दिखाया जाता है कि मिश्टर रे सभी बच्चों को गेरी खाय के पास ले जाते हैं मरलीन को भी इस बारे में पता चल जाता है जिसने वो परेशान होते हैं और वो भी गेरी खाय की तरब चले जाते हैं नीमो समुन्दर में पहली बार अलग-अलग चीजों को देखकर कावी खुश होता है और मिस्टर रे सभी बच्चों को सोमेलेटिक साइनो बेक्टरिया द उसे देखकर इस्टारफिश पर भी ऐसा करती है तब यहां मरलीन आ जाता है और नीमो पर गुशा हो जाता है क्योंकि उसे लगता है कि अगर वो टाइम पर नहीं पहुचा होता तो नीमो भी खुले पानी में चला जाता और नीमो को इसको लाने से मना कर देता है लेकिन मि नीमो बोर्ड के पास से वापस आ रहा होता है तब उसे गोताकोर पकड़ लेते हैं और वहां से चले जाते हैं नीमो को बचाने के लिए मालन शिप के पीछे पीछे जाता है लेकिन उसे बोर दिखाई नहीं देती तबी मरलीन एक फिछ से टकराता है जिसका नाम डोरी होत और उस पर बहुत गुसा होता है तबी डोरी मरलीन को बताती है कि उसकी आदाश कभी कभी चली जाती है मरलीन को लगता है कि डोरी उसका वक्त जाया कर रही है और वहां से जाने ही लगता है तबी मरलीन के सामने एक शाक मचली आ जाती है जिसका नाम बुरूस होता है बुरुस बताता है कि उनसे धूरे ना वो टूबे हुए बम है फिरा में दिखाये जाता है कि बुरुस अपने दो दोस हेकर और जम को बुलाता है और उने बताता है कि उसके साथ मेमान आये हैं बुरुस और उसके दोस मिलकर एक शबत दोराते हैं क्यों मशलीयों को नहीं खाएंगे और उनसे दोस्ति करेंगे बुरुस जम और हेकर से कहता है कि तुम्हारे दोस कहा है तो हेकर अपने एक दोस मेंडा को बताता है जो कि काफी डरावा होता है और वहां से चला जाता है लेकिन जम अपना कोई दोस नहीं लाता और मरलीन को अपना दोस बनाता है बुरुस अपना नाम बताता है और कहता है कि उसे मशली खाये हुए तीन अपते हो गए वहीं डोरी भी अपने बारे में बताती है बुरुस मरलीन से उसके बारे में पूंचता है तब मरलीन बताता है क्यों एक क्लाउन फीश है ये सुनकर जब उसे जोग सुनाने हो केता है मरलीन उन्हें एक जोग सुनाने लगता है तब उसकी नजर एक वाटर ग्लास में पढ़ती है जो कि एक गोता खोड़ने लगाई हुई थी वाटर ग्लास के उपर कुछ लिखा होता है डोरी उसे शाक के पास पढ़ाने लेकर जाती है मरलीन और डोरी आपस में ग्लास को कीशते हैं जिसें की डोरी के नाक पर लग जाती है और खुन निकल जाता है तब ही बुरुस को खुन की खुशवा आती है वो डोरी और मरलीन को खाने कोशिश करता है लेकिन उसे शाकरने से जम और हेजर रोकते हैं लेकिन बुरुस उनकी नहीं सुनता तभी मरलीन और डोरी अपनी जान बचाने के लिए भागते हैं और बुरुस को रोकने के लिए जम और हेजर भी उसके पीछे भागते हैं मरलीन और डोरी दोनों एक शिप में फज जाते हैं तभी बुरुस उन पर हमला करता है तभी डोरी को इंग्लिश में इस से बढ़ो बुरूस उन पर हमला करने कोशिश करता है तब ही वो एक लोए की रोड को मुझे निकाल कर फेक देता है और और रोड पानी में डूबे हुए बोम से टकरा जाती है और बुरूस और उसके दोस्वां से भाग जाते हैं बोम के फटने से पानी में एक बड़ा दमा ना है तब निमो को एक इस्ट्राफीज जिसका नाम पीज होता है वो बताती है कि तुमारे पापा वही मुझे यों की तैंकि की दुकान में होंगे तब ही allen जग्सें है उन मेंसे एक मजली गुर्गल निमो से पूझती है कि तुम कहां से आये हो तो निमो बताता है कि वो समुन्दर से आया है तभी गुर्गल जेक को बुलाता है और वो नीमो के बेक्ट्रिया साफ करता है फिर डॉक्टर रुकलांडा को ओप्रेशन करते हैं और सभी टेंग की मशलियां ओप्रेशन को बड़ा ध्यान से देखती है तभी पीछ कहती है कि एकसरे के हिसाफ से लिकन पक्षियां आता है और वो उप्रेशन के बारे में पूशता है डॉक्टर उसे देख लेते हैं और उसे वहां से भगा देते हैं जब नीगे लुड कर जाता है तो एक तज़्वीर उसके पंक से टकराकर नीचे गिर जाती है डॉक्टर तज़्वीर को उठाते हुए दिया गया था लेकिन उसने उसे मार दिया और उसका अंतिम संसकार क्लीनी के टोईलेट में हुआ था ये सब देखकर नीमो डर जाता है वो कहता है कि मुझे नहीं जाना उस लड़की के साथ मुझे मेरे घर जाना है लेकिन नीमो फिश टेंग के फिल्टर पाइप में फस जाता है इसलिए सारी मशलियां नीमो को बचाने भागती है लेकिन उन्हें गिल नाम की एक मशली ऐसा करने से मना कर देती है नीमो गिल से पूचता है कि क्या आप मेरी मदद करोगे तो गिल मना कर देता है और खुद को वहां से निकलने हो कहता है तब ही नीमो कहता है कि मे पुबी उई नाउ में अटका होता है और वो दोनों होश में आ जाते हैं तब यो नाउ अचानक से खिसक जाती है और दूसी चटान से टकरा कर रुख जाती है लेकिन वाटर गलास अंदेरी खाई में घिर जाता है डोरी मरलीन का हाथ पकड़कर खाई के अंदर ले जाती है जहां उन्हें कुछ दिखाई नहीं देता, वहीं थोड़ी अंदर जाने के बाद उन्हें कुछ रोश्णी दिखाई देती है, और और दोनों रोश्णी के पास पहुँच जाते हैं, मगर और रोश्णी एंगलर फिश की होती है, जो उन पर हमला कर देती है, मरलीन और डोरी बागने लगते हैं, बागते समय मरलीन को वाटर ग्लास दिखाई देता है, डोरी ग्लास पर लिखे अक्षर को पढ़ने कोशिच करती है, लेकिन एंगलर फिश अमला कर देती है, और उसे बचानी कोशिच में एंगलर फिश वाटर ग्लास में फज जाती है, नीमो के बिता कि फिश टेंग में स्वयाँ वा था उसे जेक से अपने पास बिलाता है और ब्लोट निमो को बदाता है कि I havenे तुम्हें महा जौला मुखिवाला पोकारा की छोटी पर बुलाया है तुम्हें टेंग मशली संगटन का सदर से बनाने के लिए बलोट नीमो से बोलता है कि तुमे इस जौला मुखी को पार करना होगा और टेंग की सारी मशलिया जो जो से चिलाने लगती है नीमो जौला मुखी को पार कर लेता है गिल नीमो का नाम शेंशा रख देता है गिल केता है कि नीमो हम में से एक है और हम नीमो को डारला के आवाले नहीं कर सकते गिल एक प्लान बनाता है वो बताता है कि नीमो सबसे चोटा है इसलिए वो फिल्टर में आजा सकता है और फिल्टर के फेन में पतर फसा देगा ऐसा करते ही फेन रुख जाएगा और टेंग गंदा होने लगेगा तो डोक्टर टेंग को साब करने के लिए सबी मशलियों को बहार निकालेंगे और अलग-अलग थेली में रखेंगे फिर नीमो लुड़कर खिड़की से बहार निक जो कि पानी में गौल-गुल घूम रहा होता है मरली उनसे बात करने ही जाते मगरों मशलिया मरलीन की बात नहीं सुनती और वहां से चली जाती है म मशलियों का जुन मिलकर अलग-अलग आकरतिया बना कर उन्हें चिडाते हैं तो मरलीन वहां से चले जाते हैं दोरी और मरलीन को रास्ता बताती है और मरलीन शुक्रिया बोलकर वहां से चले जाते हैं तो मशलियां डोरी को केती है कि जब आप सुरंग से निकलो तो सुरंग क बीच में से निकलना उपर से नहीं तो डोरी उन्हें बोलती है कि मैं याद रखूंगी और वाँ से चली जाती है मगर डोरी सुरंग को देखकर भूल जाती है और मरलीन उसे कहते हैं कि हमें सुरंग के उपर से चलना चाहिए और उपर से चले जाते हैं मगर डोरी को एक जेली फिश का बच्चा दिखाई देता है और उसे चुलेती है तो डोरी को काटा चुप जाता है मरलीन जब डोरी का काटा निकालते है तब उन्हें बहुत सारी जेली फिश गेर लेती है लेकिन डोरी उनके ओपर कूदने लगती है मरलीन डोरी से एक गेम खेलने हो कहते हैं जिसमें उन्हें सिप जेली फिश का बस ओपर का इसाई चुना है और जो सबसे पहले सुरंग से बहार निकलेगा वो जीत जाएगा लेकिन मरलीन पहले भारा जाते हैं और डोरी जेली फिश में फस जाती है तो मरलीन डोरी को जेली फिश से बचा लेते हैं लेकिन दोनों बेऊशो जाते हैं वही नीमो और गिल आपस में बाते करते हैं और जब कुछ समय बाद डोक्टर टोईलेट में जाते हैं तो नीमो फिल्टर को खराब करने के लिए फिल्टर के अंदर चला जाता है गिल उसे पत्थर देते हैं और नीमो को बताते हैं कि और फिल्टर के पंखे में पत्थर फसा दे जिससे की पंखा गुमना बंदो जाएगा लेकिन नीमो ऐसा नहीं कर पाता तो गिल नीमो से एक बाफिक कोशिश करने की एते हैं नीमो फिर से कोशिश करता है और पत्तर को फसा देता है और ट्यूब की मदद से बाहर आने ही लगता है लेकिन फेन का पत्तर निकल जाता है और फिल्टर चालू हो जाता है नीमो फिल्टर चालू होने की वज़े से ट्यूब में फस जाता है ये देखकर गिल उसके मदद के लिए ट्यूब में डाली फसाते हुए नीमो को बाहर निकाल लेते हैं वही नीमो के पिता एक कच्छव के उपर सोय होते हैं तबी कच्छवा मरलीन को जगा देता है और ने अपना नाम क्रश बताता है मारलीन क्रश से कीएते हैं कि उन्हें इष्ड औश्टेलियन करंडियाने इस सिथे तक पहू survived है जो केवप एक समुंधरी दारा होती हैं क्रश कीएता है किम सब बीयों के सब आई क्रश और उसके साथ धारा में तीज़ी से बहने लगते हैं क्र रॉर्य एक कच्वे के ऊपर व्योशी की आलत में सोही होती है कि मॉर्लिन के पास उते हैं तो कच्वे के बच्चों के साथ wł Caitlin लगते हैं कर्श का पेटा सनी बोई भी वहां आản flex से बाते करता है वहीं डोरी के साथ बहुत सारे कच्छे के बच्छे आते हैं जो कि मरलीन के साथ खेलने लगते हैं तो मरलीन बताता है कि मैरे बेटे नीमो को कुछ गोता खोर उठा कर ले गए कच्छे के बच्छे ये बात सभी को बताते हैं जिससे की पुरे समुंदर के जी कि आवा सुनाए देती है तो विंडो खोल कर बाहर देखते हैं लेकिन उन्हें कोई दिखाए नहीं देता डोक्टर विंडो खुली छोड़ कर वापस चले जाते हैं और नीमो को बताता है कि नीमो के पिता उसे डूंडते हुए आ रहे हैं गिल नीमो से कहता है कि मरलीन ने श सफर की कहानी सुनाता है यह सुनकर नीमो कफी खुश होता है वह फिल्टर को फिर से रोकने के लिए फिल्टर के पास चला जाता है नीमो फिल्टर में पतर फसा कर उसे रोक देता है गिल सभी मशलियों से टेंग को गंदा करने केता है गिल बताता है कि डाला के आने में ग्रच केता है कि तुम्हें एक पार्णर चुनना होगा तो डोरी मरलीं गो जुनती है और सनी ने बाहर निकालने के लिए पीछे से दकार दे देता है मरलिन डोरी धारा में बेते हुए बार निकल जाते हैं करश आकर उन्हें सिड्नी का रास्ता बताते हुए कि एता है कि तुम्हें सिधा जाना है डोरी और मरलिन सिधे जाते हैं लेकिन उन्हें काफी टाइम लगता है लेकिन मरलिन को पता चलता है कि वो सीधे नहीं जा रहे बलकि गुल-गुल घूम रहे हैं तो डोरी कहती है कि हमें किसी से रास्ता पूछना चाहिए तब उन्हें वहाँ एक वेल मचली दिखाए देती है और डोरी उसे कहती है कि मरलिन के बेटे नीमो को कुछ गोता को रुठा कर ले गए और उसे बचाने के लिए हमें सिडनी जाना है क्या आप हमें रास्ता बता सकती है लेकिन वहल कोई जवाब नहीं देती तो डोरी वेल के आवाज निकालती है मगर फिश वहाँ से चली जाती है और पीछे सा आके उन दोनों को अपने मुँ में बंद कर लेती है वही नीमो और बाकी मशलिया डोक्टर के आने का इंतजार करती है डोक्टर वहाँ पर आ जाते हैं डोक्टर फिश टेंग को देखते हैं क्यों काफी गंदा हो गया है इसलिए डोक्टर अपनी अशिस्टेंट से कल का पहला अपोईट्मेंट केंसल करने हो कहते हैं वो डारला के आने से पहले टेंग को साब करना चाते हैं ये सुनकर निमोख खुश होता है वही मरलीन और डोरी वेल के मुह में होते हैं मरलीन वेल के मुह से निकलने कोशिश करते हैं लेकिन ऐसा नहीं कर पाते हैं और ठक कर नीचे बेड़ जाते हैं डोरी जिसकी आदास थोड़े समय के लिए चली जाती है इसलिए डोरी वेल के गले की तरप जाता है तो मर्लिन चिलाते हैं कि डौरी ने क्या किया लेकिन वहल एक वहल उन्हें कहने चाहती है यह दोंगे लिगागता है कि वहल उने खाना कि ट॔री वेल की आवागल नहीं निकाल सकती, लेकिन तभी वेल एक वाफी से चिलाती है, ड॔री के टी है कि वेल का केना है, कि सारे बंदन छोड़ दे, सब ठीक हो जाएगा, मलीन ड॔री की बात माल लेते हैं, और वेल की जीब को छोड़ देते हैं, जिस्याओं वेल के गल्फिडे से होते हुए बार हवा में उचल कर पानी में घिर जाते हैं मरलीन देखते हैं कि वो जिन्दा है वही दोरी को बहुत सारी शिप दिखाई देती है जिन बस सिडनी लिखा होता है मरलीन वेल को थेंस बोलते हैं और शिप को ढूरने लगते हैं फिरा में दिखाये जाता है कि सुबह हो गई और फिश टेंग पुरी तरह से साफ हो गया गिल सभी मशलियों से कहता है कि रात में डॉक्टर ने नया फिल्टर लगाया है तो इस फिश फिल्टर का मेनूल पढ़कर कहती है कि सेल्फ गेरंटी फिल्टर है जिसकी गारंटी टेंग की मशलियों के मरने के बाद भी चलती रहेगी और ये फिल्टर टेंग की हवा और ता पाओं मगालते हैं लेकिन सबी मशनियाँ में चलिजाती है। कि एक क्यों मरना नहीं चाहता Romans पिल नीमों से वादा करता है कि उसे मरने नहीं देगा मगर वहाँ डाला जाती है डाला के आने से सारी मशलियां धर जाती है वहाई फिर मरलीन और डोरी पानी के ओपर तेर रहे होते हैं तो उने एक डेलिकन जेरल आकर खा जाता है मगर मरलीन और डोरी उसके पेट में उचल बाहर आ जाती है मरलीन बाहर आते ही कहते हैं कि मुझे अपने बेटे निमो को ढूना है तो निगेल जेरल से कहता है कि यह तो वही मरलीन है जिसके बाद हम कर रहे थे मरलीन और डोरी वहाँ से भाग जाते हैं लेकिन वहाँ डियर सारी बदक होती है जो ने खाना चाहती है निगल उनके पीछे जाता है और ने कहता है कि अगर तुम्हें जिंदा रहना है तो मेरी चोश में बेट जाओ लेकिन मरलीन कहते हैं कि हम तुम्हारी चोश में आकर जि किशा करती है लेकिन नीगेल उन्हें एक शिप के कपड़े में उल जाकर बाग जाता है फिरा में डार्ला को दिखाया जाता है जो कि फिश्टेंग को उंगली से बजा रही होती है लेकिन डार्ला को उसके अंकल बुलाते हैं और उसके दांत को देखने लगते हैं डार्ला उ टॉइलेट में फ्लष कर देंगे ताए कि वह बहुता है बलोड कहता है कि उमने की एकटिंग क्यों कर रहा है तो गिल केहते हैं कि ट्रॉक्टर कर देंगे हैं मगरों मना कर देता है फिर मारलीन उसके मुग के अंदर उचलते है इसलिए नीगल अंदर चला जाता है नीगल को देखकर डाला ढर जाती है नीगल डोक्टर पर हमला कर देता है यह सब देखकर डाला जोर जोर से चिलाने लगती है तो डोक्टर डाला को हिलने और चिलाने को मना करते हैं, ़ौक्टर के हाठ से नीमो घिर जाता है इसलिए नीगेल रुख जाता है तो ढोक्टर नीगेल को पकड़ लेते हैं, और विंडो से बाहर करके विंडो बंद कर देते हैं, डाला नीमो को हाथ में उठाकर जोर जोर से इलाती है कित सभी मशलियों को हाका नुमग की चोठी पर बुलाता है और लेकी मशलियां चोठी को दखा दियेकर तेडा कर देते हैं और जैड झोल बुलेर चोड़ देता है ऐसा करने साटाइक जिससे यो नीमो को हाथ में से छोड़ देती है वही नीमो एक ट्रे में गिर जाता है और नीमो जिस तेली में केयता है वो फूर जाती है गिल भी नीमो के पास ट्रे में आकर गिरता है और नीमो से केयता है कि शैंशा गर जाकर अपने अभू से मेरा सलाम केना एसा केकर गिल नीमो को धका देता है और वो टोईलेट में घिर जाता है और फ्लेश में बेज आता है लेकिन डोक्टरों कुछ समन नहीं आता और गिल को पानी के टेंग में डाल देते हैं नीमो फ्लेश में बेता हुआ बड़े से पाइप में चला जाता है नेगल डोरी और मरलीन को लेकिन उसे अपने डेड दिखाए नहीं देते लेकिन तरह भी नीवो की मूलागात डोरी ग़ोते हैं जो नीमो को केहती हैं कि दोरी ने किसी को भूद धी है तो नीवो केहता है कि मैं भी इुरी को सब लेको psicHeart जाता है डोरी नीमो कहती है कि मैं तुम्हें जानती हूँ और मरलीन को भी जानती है नीमो और डोरी दोनों मरलीन को ढूने लगते हैं लेकिन उन्हें उन्हें नहीं मिलते तो दो केगड़ों से पूँचते हैं कि उन्होंने यहां से नारंगी कलर की मशली को जाते देखा है तो करें उननें बताने से मना करते हैं तो डोरी एक केखड़े को पानी से बहा निकाल देती है तो केखड़ा कैयता कि उसने उने जाते देखा है दोरी और नीमो केकड़े की बताई हुई दिशा की तरफ जाते हैं मरली नकेले गर की तरफ जा रहे होते हैं तब उन्हें नीमो की आवास सुनाई देती हैं और वो देखते हैं कि दोरी और नीमो एक साथ हैं मरली नीमो को देखकर खुश होते हैं और एक दूसरे से गले मिलते हैं लेकिन वहां कुछ मच्छवारे जाल फेक देते हैं जिसमें डोरी फस जाती है और डोरी को बचाने के लिए नीमो जाल के अंदर चला जाता है जाल सभी मचलियों से गेता कि नीचे की तरफ तेरिये सारी मचलियां नीचे की तरफ तेरती है और जाल नाव से त लेकिन नीमो जाल में धव जाता है जान डोरी और उसके पिता मिलकर नीमो को निकालते हैं और नीमो को होशा जाता है हमें दिखाया जाता है कि मरली नीमो को इसकुल जाने के लिए उठा रहे होते हैं और दोनों रेस लगाते हुए इसकुल पहुंसते हैं मरली इसकुल के टी पुर पने मीमबर डूरी को चोड़ने हाए वह नीमो अपने पिटा से मिलने आता है और ने लव यू बोलता है फिर मिस्टर दे के साथ चला जाता है और या इस मूवी की हैपी यंदिंडिंग हो जाती है । और गाईस अगर आप एसी और वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप एंडी स्किन बग किली करके इस वीडियो को भी वाच कर सकते हैं साथ इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका तही दिल से शुक्रिया और गाईस आप कौन सी मुवी देख करना चाहते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में जुरू बताए थैंक्स वरोचिंग